दोस्तों, आज हम आपके लिए फिर से एक अच्छी कहानी को लेके आए हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस कहानी को शुरू करते हैं। पर उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए इस कहानी को शुरू करते हैं। मूवी की शुरुआत होती है और हम देखते हैं मेक्सिको में जहां ये लड़का जिसका नाम मिगल होता है और ये अपनी मम्मी के रहता है जिसका नाम रोज है। आगे जब ये बहुत छोटा था तो तब उसके फादर की मौत हो गई थी। तब ये दोनों एक साथ रहते हैं। आगे एक दिन रोज को अपने भाई का फोन आता है जिसका नाम कार्लोस होता है। आगे वो बताता है कि एक ड्रग कार्टेल वाले उसका पीछा कर रहे हैं, क्योंकि उसने ड्रग वालों का पैसा चुराया था, इसलिए वो रोज को बोलता है कि तुम मिगल के साथ वह पैसे लेकर वहां से निकल जाओ। पर तभी वहां पर कार्लोस को ड्रग कार्टेल वालों ने उसको पकड़ लिया। तभी उनका बॉस टोनी वहां पर आ जाता है। कार्लोस को बहुत बुरी तरह मारकर उसका फोन चेक करते हैं, जिससे उनको पता चलता है कि लास्ट कॉल रोज को की गई है। इसी के साथ हम मूवी का नाम दिखते हैं। आगे का सीन अमेरिका और मैक्सिकन बॉर्डर पर दिखाया जाता है, जहां ये रिटायर्ड ऑफिसर जिसका नाम जिम होता है, ये बॉर्डर पर इलीगल लोगों को रोकने के लिए खड़ा होता है। आगे ये बहुत देर से खड़े रहकर वह काफी थक चुका था और वो यहाँ से वापस अपने घर पर आ जाता है, जहाँ ये अपने घर पर झंडा लग रहा था। तभी उसके पास एक बैंक का ऑफिसर आता है जो कि उसको बैंक की इंटरेस्ट चुकाने को बोलता है, लेकिन जिम उसको बोलता है कि मेरे पास अभी पैसे नहीं हैं। आगे वो बैंक वाले से थोड़ा टाइम मांगता है जिससे वो सारे पैसे चुका दूंगा। दूसरी तरफ बॉर्डर पर रोज और मिगल मेक्सिको से अमेरिका के अंदर एंटर हो रहे थे। तभी यहाँ पर जिम ने उनको देख लिया था और तभी वो यहाँ पर उनको रोकने पहुंचा। पर तभी रोज उससे कहने लगी कि प्लीज हमारे बारे में पुलिस को कुछ मत बताना। पर तभी जिम उन्हें कुछ बताता है कि इतने में यहाँ पर टोनी भी अपनी गैंग के साथ आ जाता है, जिन्हें देखते ही जिम समझ जाता है कि जरूर यह दोनों मुसीबत में है। आगे जिम उनको गुंडों से बचाने की कोशिश करता है, पर तभी टोनी को गुस्सा आ जाता है और उन पर फायरिंग शुरू कर देता है, जिसे देखकर जिम ने भी अपनी बंदूक निकालकर फायरिंग शुरू कर देता है। तभी जिम मां और बेटे को लेकर यहां से भाग जाता है। आगे टोनी भी इनका पीछा करता है, लेकिन जिम ने जिस आदमी को मारा था असल में वो टोनी का भाई होता है, जिसे देखकर टोनी ने जिम के साथ दुश्मनी कर ली। आगे जिम देखता है कि रोज को गोली लग चुकी है। तभी जिम और मिगल उसको कार से बाहर निकलते हैं। आगे रोज ने भी जिम को एक बैग और शिकागो का एड्रेस दिया और वो बोलती है, है कि मेरे बेटे को मेरी फैमिली के पास पहुंचा देना। आगे यह सब बोलकर वो मर जाती है। आगे जिम यहाँ पर पुलिस को बुलाता है और यह रोज की बॉडी ले जाते हैं और मिगल को अपनी कस्टडी में ले लेते हैं। अगले दिन बॉर्डर ऑफिस के पास जिम ने अपने कुत्ते के साथ देखा कि यहाँ एक ड्रग कार्टेल की गाड़ी आई है, जिसे देखकर उसे टेंशन होने लगी। पर इसी बीच उसने रोज का बैग देखा तो उसमें उसे बहुत सारे नोटों की गद्दी मिली।
जिसे देखकर उसे लगा कि वह इनसे तो मेरा लोन उतर जाएगा और वह उन पैसों को लेकर बैंक में जाने लगा था। लेकिन तभी बीच रास्ते में जब उसने उस बैग पर रोज का खून देखा तो उसे अच्छा नहीं लगा। उसको लगा यह पैसे मिगल के लिए हैं तो उसको ही दे दूंगा, इसलिए वह यहाँ से वापस बॉर्डर ऑफिस पर आ जाता है। तभी उसे पता चला कि असल में मिगल को लेने टोनी के आदमी आए हैं, इसलिए तब वह उसकी जान बचाने के लिए उसे अपने साथ यहाँ से ले जाने लगा। जैसे बीच पार्किंग से जाने लगा तभी टोनी ने उसको देख लेता है। आगे जिम मिगल को लेकर जा रहा है, जो देखकर टोनी को बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है और उसने फैसला किया कि अब वह उसको नहीं छोड़ेगा। आगे जिम सबसे पहले अपने घर आता है, जहां से उसने अपना बंदूक और गोलियां लेकर मिगल को अमेरिका के लिए निकल गया। आगे दूसरी तरफ अब टोनी ने भी अमेरिका में आ चुका था, जहां पुलिस ने जब उसके हाथ का टैटू देखा तो वो समझ गया कि यह लोग ड्रग कार्टेल वाले हैं। आगे वो पुलिस वाले उनको अमेरिका में एंट्री दे देते हैं। आगे ये सबसे पहले जिम के घर पर आते हैं और उसके सामान से पता चला कि जिम कोई आम पुलिस वाला नहीं बल्कि एक रिटायर्ड ऑफिसर है। आगे यह सब उसके घर पर आग लगाकर चले जाते हैं। आगे ये लोग जिम का क्रेडिट कार्ड ले आते हैं जिससे उसकी जानकारी मिल सके। आगे टोनी ने अपने एक दोस्त से जिम का क्रेडिट कार्ड ट्रैक कराना शुरू कर दिया था, जिसके बारे में जिम को कुछ नहीं पता था। आगे वो दोनों एक गैस स्टेशन की शॉप पर आ जाते हैं, जहां उन्हें शिकागो पहुंचने के लिए एक मैप लेना था, जिसकी पेमेंट जिम अपने क्रेडिट कार्ड से करता है। इसलिए तब वह लोग जल्दी से इस गैस स्टेशन पर आ जाते हैं, जहां वो लोग उस लड़की से पूछताछ कर रहे थे। आगे वो इस लड़की को डराकर सारी जानकारी ले लेते हैं। आगे टोनी यहाँ की सीसीटीवी फुटेज चेक कर रहा था तो उसको पता चलता है कि जिम अपनी कार किस तरफ लेकर गया है, इसलिए यह लोग भी उसी तरफ चले जाते हैं। आगे जिम को बीच रास्ते में एक पुलिस ऑफिसर ने रोक लिया। आगे ऑफिसर ने उसका लाइसेंस चेक किया, लेकिन उसने जिम की बंदूक भी देख लेता है। आगे वो जिम को अरेस्ट करके अपनी गाड़ी में जाने को बोलता है, पर तब जिम को थोड़ा शक हुआ क्योंकि यह ऑफिसर अपने पुलिस ऑफिसर को ना बुलाकर किसी और को फोन करता है। आगे उसका शक यकीन में बदल जाता है, हाँ पुलिस ऑफिसर ने ड्रग कार्टेल वालों से पैसे लिए हैं। आगे जिम ने इस ऑफिसर को मरने लग जाता है, जिसके बाद वह मिगल से बोला कि तुम कहीं पर छुप जाओ, क्योंकि अब यहाँ टोनी और उसके आदमी पहुंचने वाले हैं। आगे टोनी यहाँ पर आते ही उस ऑफिसर से पूछता है कि टोनी और मिगल कहाँ है, जिस पर ऑफिसर से इन्हें कुछ नहीं बताया। आगे टोनी ने उसको मार दिया, जिसके बाद टोनी को यहाँ पर जिम का मैप मिलता है और उसको लेकर यहाँ से चले जाते हैं। दूसरी तरफ रात होते ही जिम मिगल को लेकर एक होटल में आता है, जो कि ये आज रात यही गुजारने वाले थे। लेकिन तभी देर रात के बाद जिम अपने कुत्ते के साथ बाहर निकल गया। आगे जिम ने देखा कि बाहर काउंटर पर टोनी के आदमी इनके बारे में पूछताछ कर रहे हैं, इसलिए तब वह मिगल को लेकर यहाँ निकलने की तराई करने लगा। आगे टोनी ने जब इनका कमरा देखा तो यहाँ पर कोई भी नहीं था, जिसकी वजह से वह गुस्से में बाहर आकर चिल्लाने लगा कि मैं तुम मार दूंगा। लेकिन कुछ देर तक कोई बाहर नहीं आया तो अब टोनी यहाँ से जाने लगा जाता है। आगे जिम मैगल को कार में जाने को बोलता है। आगे कुत्ता इन गैंगस्टर्स पर बहुत भौंक रहा था तो इन गैंगस्टर्स ने कुत्ते मार दिया। आगे जिम देखकर रोने लग जाता है। अब अगले दिन इन्होंने कुत्ते की बॉडी को दफना दिया, जिसके बाद यह लोग एक चर्च में आते हैं। आगे मिगल अपनी मां रोज के लिए प्रार्थना करना चाहता था, तभी यहाँ के फादर ने जिम से पूछा कि क्या यह आपका बेटा है, जिस पर पर जिम ने मना किया कि नहीं, ये मेरा बेटा नहीं है, मैं तो बस इस बेचारे की मदद कर रहा हूँ। जिसे बीच जिम को अपनी बेटी सारा की भी कॉल आई, जो कि कहने लगी कि आप उस लड़के को पुलिस के हवाले कर दो, लेकिन जिम बोला कि नहीं, अब तो मैं ही इसको छोड़ कर आऊंगा। ये कहकर जिम शिकागो के लिए निकल गया। दूसरी तरफ टोनी के आदमी परेशान होने लगे कि कैसे जिम को पकड़ा जाए। इसी बीच इनकी नजर मैप पर पड़ी और इन्होंने देखा कि शिकागो पर सर्कल बना हुआ है, यानी जिम होना हो शिकागो ही गया होगा। आगे टोनी के आदमी शिकागो के आदमी को फोन करते हैं और उसको बोलते हैं कि तुम लोग इस आदमी पर और नजर रखना, ये दोनों शिकागो में ही है। आगे यह दोनों बहुत थक जाते हैं और ये एक पुल के नीचे रुककर राही पर आराम करते हैं। अगले सुबह फिर से अपने मंजिल पर निकल जाते हैं। आगे शिकागो में पहुंचते ही इन्हें टोनी के आदमियों ने देख लिया। आगे वो टोनी की खबर कर देते हैं। आगे जिम सीधे रोड पर ही चलने ही लग रहा, तभी यहाँ पर टोनी की कार आ गई। आगे जिम ने टोनी की कार से खुद को बचा लिया और टोनी की कार आगे जाकर झाड़ियों में घुस गई, जो देखकर जिम अपनी कार को भगाने लग जाता है। लेकिन आगे जाकर उसने अपनी कार बीच में रोकी और स्नाइपर वाली पोजीशन में आकर टोनी के आदमियों को मरने लग जाता है, जिससे कि टोनी की कार यहीं पर पलट जाती है। आगे ये दोनों पास की फैक्ट्री में आते हैं। आगे टोनी और उसके दो साथी इनका पीछा करते हुए फैक्ट्री के पास आ जाते हैं। तब जिम भी अपनी राइफल के साथ पोजीशन ले लेता है और उसने टोनी के आदमियों को मरना शुरू कर दिया। लेकिन आगे टोनी ने मिगल को पकड़ लिया, जहां वो उसे गन पॉइंट पर रखकर जिम के पास लाता है। आगे उसने मिगल को फोर्स किया कि चलो तुम जिम पर गोली चलाओ। आगे मिगल ने फायरिंग की जगह गोली ही निकाल दी। तब यह देखकर जिम ने भी टोनी पर हमला किया, जहां अब उसने टोनी को मार दिया। आगे जिम ने मिगल को उसकी दादी के पास छोड़ा और खुद वापस एक बस में आ गया, जहां उसने देखा कि टोनी ने तो उसकी छाती पर काफी हमले किए हुए हैं। इसके बाद जिम भी मर जाता है। तो दोस्तों, आज ये कहानी यहीं पर खत्म होती है। आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।